टोटल मिला के छः सात लाख रुपए का सामान तो था इसमें। जो हमारा जितना भी सामान था हम सब ऊपर रखा था।
अच्छा।
सर मिसेज की तो ट्यूमर था सर में उसका पूरा सर खोला गया था सर से ये सोरा अस्पताल श्रीनगर में ऑपरेशन हुआ था।
अच्छा। अच्छा।
भाई कर्जा उठाकर अभी तक वो मुझे अभी देने के लिए लोगों के पैसे देने को।
अच्छा।
तो सर मुझे भी पैंतीस एम एम की पते जो कि मैं जस्ट जाने वाला था जम्मू ऑपरेशन करने, लेकिन तब तक ये हो गया तो अब कहाँ जाऊँगा सर, ना ऑपरेशन के लिए पैसे हैं, ना कुछ मेरे पास है, ना कुछ खाने के लिए बचा है, कुछ भी नहीं है।
अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा। आदाब नाज़रीन, Nasir k Shah Official आप देख रहे हैं, मैं हूं Nasir k Shah। नाज़रीन, एक बड़ी दुखद खबर मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, सुनाने जा रहा हूं, वो ये है कि आप ये देख सकते होंगे यहाँ पर कितनी लकड़ी जली हुई है। और 31 अक्टूबर शाम की बात है, ये भाई साहब हैं, इनका ये घर है। क्या नाम है भाई साहब आपका?
Pritam Singh sir.
Pritam Singh का ये घर है और यहाँ पर 31 अक्टूबर शाम को आग लगती है और आग इतनी ज़्यादा फैल जाती है, ये पूरा एक मंजिल जो है इस वक्त जो है राख के ढेर में यहाँ पर तब्दील हुई। आप देख सकते हैं कुछ भी नहीं बचा है, जितनी प्रॉपर्टी इनकी थी सारी जो है डैमेज हो गई है। इनके पास एक मजदूर आदमी है, कुछ भी नहीं बचा है सिर्फ इस राख के अलावा। आप मक्कियाँ देख सकते हैं वो जल गई, इनकी प्रॉपर्टी जितनी भी थोड़ी बहुत पूंजी थी वो सब कुछ जो है जल गई है। और आपको बता दें कि भद्रवाह सिटी से ये हार्डली, अगर आप तिलीगढ़ आते हैं, भद्रवाह सिटी से तिलीगढ़ 3 किलोमीटर है, तिलीगढ़ से 4 किलोमीटर का इनका ये डिस्टेंस है। लेकिन रोड ना होने की वजह से फायर सर्विस की गाड़ी यहाँ पर नहीं आती है और इनको इतना नुकसान यहाँ पर जो है, अ, झेलना पड़ता है। और यहाँ के गांव के लोग मुबारक है उन लोगों को जिन्होंने इनकी उस वक्त हेल्प की, नहीं तो नीचे एक सेट जो है थोड़ा बहुत बचा है ये भी जल जाता है और ये बिल्कुल रोड पर आ जाते। गांव के लोग आ गए और जो है पाइपें यहाँ से उनने तोड़ी और इनको पानी यहाँ पर डाला, मिट्टी डाली, तब जाके ये इनका जो नीचे वाला जो पोर्शन है वो बचा। लेकिन ज-, इनकी जो जितनी भी प्रॉपर्टी थी वो इस सेट पर थी जो इस वक्त आपको नहीं दिख रहा है, जिसकी जो, जिसका मलबा जो है आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। कैसे आग लगी, क्यों आग लगी, प्रशासन का कितना इनको सपोर्ट मिल रहा है, पहले यही जानने की कोशिश करते हैं। तो सर क्या नाम है आपका, बताइए सर।
और Pritam Singh.
तो ये आग कैसे लगी आपके घर में?
सर आग का कोई पता नहीं, हम खाना खा रहे थे, अचानक बाहर शोर हो गया, मैं दौड़ के बाहर गया तो मैंने ऊपर देखा तो मैंने आग ही देखी लगी हुई।
हाँ। अच्छा, तो फिर कैसे ये आपने बुझाई?
जी सर। फिर तो सर मैं, मुझे तो एक किस्म का अटैक सा आ गया था, लेकिन गांव वाले फटाफट दौड़ के आ गए, उन्होंने पूरी भरपूर मेहनत की, उसके बावजूद रुकावट थोड़ी।
अच्छा, मुझे बोले आप, अ, तिलीगढ़ से 4 किलोमीटर का डिस्टेंस है, रोड जो है हम देख रहे हैं कि जगह जगह पर रोड बनी है। जो भी नेता है वो बोलता है कि हमने जी पूरे भद्रवाह में रोड जो है पहुंचाई है, चाहे बीजेपी की बात करें या और किसी पार्टी की बात करें तो ये बोला जाता है कि भद्रवाह के हर गांव में रोड है। लेकिन ये जो है बंजला और एक शंखोजे इधर ऊपर एक गांव है, दो गांव अभी भी जो है कट ऑफ है। वक्त रहते अगर यहाँ पे रोड होती तो यहाँ पर फायर सर्विस की गाड़ी आती तो बहुत जो है नुकसान कम हो सकता था, लेकिन हुआ नहीं। आप हमें बताइए कि आपका जो है जितना ये जो है घर जल गया है, कितना नुकसान है?
सर अब टोटल मिला के छः सात लाख रुपए का सामान तो था इसमें। जो हमारा जितना भी सामान था हम सब ऊपर रखा था बस।
अच्छा। इसी सेट में रखा करते थे।
इसी सेट में क्योंकि नीचे हम सिर्फ सोने के लिए अपने दो चार कपड़े रखे थे और खाने के लिए थोड़ा थोड़ा बाकी तो राशन ऊपर ही होता था।
अच्छा। तो यहाँ से आपने कुछ भी नहीं निकाल पाए आप?
कुछ नहीं निकाल पाए सर इसमें आने की कोई बात ही नहीं थी। इसमें पूरी आग ही आग थी मतलब यहाँ से कुछ निकला ही नहीं है मतलब कुछ नहीं निकला है।
तो आप मुझे बताइए कि वजह क्या रही आग की?
वो आग की वजह सर यही हो सकती कि सर्किट ही हो सकता तार का जो हाँ यहाँ से ये तार लगी थी हो सकता बिजली सर्किट हुआ।
अच्छा। अच्छा ये बिजली की तार लगी थी हैं?
जी सर जी सर।
अच्छा ये हो सकता है। तो अभी आप जो है प्रशासन की अगर बात करेंगे सबसे पहले तो कोई आया आपके पास कोई पटवारी तहसीलदार कोई आया आपके पास?
हम्म, जी जी आए थे सर।
अच्छा फिर उनने क्या रिपोर्ट बनाई?
हाँ पटवारी भी आए थे। रिपोर्ट बनाई है सर अपनी तरफ से तो अब आगे क्या है क्या नहीं है।
तो क्या बोलने लगे आपको वो?
आपको मिल जाएगा कुछ ना कुछ हो जाएगा हम पूरी भरपूर कोशिश कर रहे हैं आपको ऐसे जाने नहीं देंगे आप गरीब आदमी कुछ ना कुछ हम करेंगे।
कुछ ना। अच्छा तो अब बोलेंगे पाँच छः लाख का नुकसान है तो आपको कितनी उम्मीद है कितनी मिल कितना दे सकती है सर प्रशासन?
सर अब मैं क्या बताऊं सर मैं गरीब आदमी हूँ मुझे कोई पता नहीं अब वो तो कह रहे हैं कि हम देंगे।
चलिए आपको बता दें कि हमने ऐसे किस्से बहुत देखे बहुत सारी हमने रिपोर्टिंग की है कोई अंदाज़ा नहीं कितनी हमने रिपोर्टिंग की है। ऐसे जब आग के वारदात होते हैं तो फिर चप्पल बूट घिसने पड़ते हैं। प्रशासन की तरफ से हमें पता है कितना मिलता है। लेकिन जो आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं जब भी हमने आप लोगों से अपील की है चाहे वड़वन का मसला देखा हमने या और कोई जब भी हम कोई मसला आपके सामने लाते हैं तो आप इतनी मदद करते हैं लोगों की कि मैं वो आपका एहसान गिन नहीं सकता हूँ आपका शुक्रिया अदा करने के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं जितना जब भी हम कोई ऐसा इशू लाते हैं तो हम आपके स्क्रीन पर नंबर डाल रहे हैं इनका अकाउंट नंबर मैं डालूंगा भाई साहब का इनका फ़ोन नंबर डालूंगा आप इनसे राब्ता कर सकते हैं क्योंकि मजदूर आदमी है गरीब आदमी छः सात लाख के बोल रहे हैं मुझे नहीं लगता कि छः लाख है ये बहुत ज़्यादा नुकसान है क्योंकि इनको अंदाज़ा भी नहीं होगा क्योंकि मजदूर आदमी जो है थोड़ा थोड़ा करके थोड़ा थोड़ा करके जो है अपना घर बनाता है लेकिन जब वो तबाह बर्बाद होना होता है तो कुछ सेकंड कुछ मिनट कुछ घंटे लगते हैं जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं सिर्फ यहाँ पर जो राख का ढेर है और कुछ नहीं है। तो मैं आपसे मोअद्दबाना गुजारिश करता हूँ जिस तरह से आपने किश्तवाड़ के वड़वन इलाके के लोगों की मदद की या जो भी हम आपसे अपील करते हैं किसी को जो है हॉस्पिटल में प्रॉब्लम होती है आप लोग जो दिल खोल कर जो इमदाद जो है मदद कर सकते हैं जो ऊपर वाले ने अल्लाह भगवान ने आपको दिया होता है आप उसमें से जो है दिल खोल कर मदद करते हैं। तो भाई साहब का मैं आपके स्क्रीन पर नंबर डाल रहा हूँ अकाउंट नंबर डाल रहा हूँ एफ कोड डाल रहा हूँ मोबाइल नंबर डाल रहा हूँ। आप जो है जो भी आपसे बन सकता है आप इनकी मदद कीजिए। गरीब आदमी है मजदूर आदमी है और घर में पेशेंट है इनकी जो मिसेज है उनको भी बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ है तो खुद भी इनको जो पथरी का ऑपरेशन है और जो हम हर चीज़ जो सरकार पर नहीं छोड़ सकते आप लोगों की कोई ज़िम्मेदारी बनती है हमारी कोई ज़िम्मेदारी बनती है कि हम इनकी जो है मदद करें। और बताइए भाई साहब अभी जो है आपकी मिसेज भी हमने सुना है बीमार है आप खुद भी बीमार है तो क्या मसला है?
जी जी जी। सर मिसेस की तो ट्यूमर था सर में उसका पूरा सर खोला गया था सर से ये सोरा अस्पताल श्रीनगर में ऑपरेशन हुआ था।
अच्छा। अच्छा।
सर उस वक्त भाई कर्जा उठाकर अभी तक वो मुझे अभी देने के लिए लोगों के पैसे देने को।
अच्छा।
तो सर मुझे भी पैंतीस एम एम की पता जो कि मैं जस्ट जाने वाला था जम्मू ऑपरेशन करने लेकिन तब तक ये हो गया तो अब कहाँ जाऊँगा सर ना ऑपरेशन के लिए पैसे हैं, ना कुछ मेरे पास है, ना कुछ खाने के लिए बचा है, कुछ भी नहीं है।
अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा। अच्छा अच्छा। चलिए ऊपर वाले से दुआ करते हैं कि आपको जल्दी वो सेहतयाब करे, आपकी मिसेज भी चुट्टू ठीक हो जाएं, क्योंकि जान है तो जहान है। आपने देखा कि कितने क्या घर के हालात इनके हैं और अब आपकी ज़िम्मेदारी बनती है, हमारी ज़िम्मेदारी बनती है। इनका जो अकाउंट नंबर हम जो अपलोड कर रहे हैं, आप जो है इनसे राब्ता भी कर सकते हैं और इस अकाउंट में कुछ ना कुछ डाल सकते हैं ताकि इनका थोड़ा बहुत ये जो है घर जो है वो ठीक हो जाए। बीमार हाँ, बीमारदारी ऐसी चीज़ होती है कि वो इंसान को कहीं का नहीं छोड़ती है। जैसे भाई साहब बोल रहे हैं कि कर्जा लेके इन्होंने जो है अपनी मिसेज का ऑपरेशन कराया है और अब इनके क्या हालात हैं घर जलने के बाद, ये तो आप सबको दिख रहा होगा। अच्छा अंकल जी, क्या नाम है आपका और बताइए क्या वारदात हुई?
साढ़े सात का टाइम है। प्रेमराज प्रेमराज जो आगे ही देखी थी मेरी छोटी सी पोतनी देखी मुझे आवाज़ दी अंदर आकर तब हम बाहर निकले हम अंदर बैठा था मैं बेड पर और बच्ची ने जब बोला तब हम बाहर निकले।
अच्छा, तो फिर क्या आपने यहाँ पे कैसे ये आग फिर बुझ गई?
बस जनाब वही पैप पैपे शैपे तोड़ी कुछ औरतें आ गई कुछ बच्चे आ गए किसी ने हाथ से डाला कुछ ने पैपे लगाई बस यही किया है।
अच्छा, तो नुकसान काफ़ी हुआ है।
और नुकसान तो हुआ है जनाब ये पता नहीं भाई कितना हुआ है हमें क्या पता भाई इसने क्या क्या गरीब ने रखा है क्या नहीं रखा है पर लेकिन हुआ है जो हुआ है ये देखा हमें भी।
हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आपके आप मुझे बताइए कि रोड का आपका मैंने भी देखा, मुझे भी यहाँ यहाँ के स्थानीय लोग बोलते हैं कि इनको एक घंटा लगा, मुझे ढाई से तीन घंटे लगे यहाँ पहुँचने में क्योंकि काफ़ी दूर है। और जहाँ आज बोला जाता है कि हर गांव हर घर घर में जो हर गांव में जो है रोड जा रही है, ये लोग बेचारे तड़प रहे हैं, इनको रोड नहीं है और इतने मसले आ रहे हैं। बताइए अंकल जी, रोड का क्या मसला, क्यों यहाँ पे
बस जी सब ये बोर्ड वाले मांगते हैं जो जी कोई भी मिनिस्टर आता है जी बोर्ड दो हम रोड देंगे। रास्ते में शायद आप देखे चार समाधि आपने देखी है और जो आप पार्क में उठाते हो रास्ते में डेथ हो जाते हैं मौके तक हमारे से पहुंचते ही नहीं है।
बिल्कुल देखिए हमने। अच्छा, बिल्कुल हमने खुद भी वो जो है नोटिस किया कि कई जगहों पर समाधियां बनी हुई हैं, लोग यहाँ से।
वो तो आपने भी देखा। हाँ।
अच्छा, अगर अस्पताल आपने जाना या बर्फ़ जब यहाँ पर पड़ती है तो फिर अगर आपने हॉस्पिटल जाना है, सिटी में जाना है तो कैसे आप जाते हैं?
बस हम खाली तो सात आदमी जब जब जो बीमार होते उसको पालकी में उठाते हैं फिर पालकी में ले जाते हैं जनाब पहुंचा तो पहुंचा मौके नहीं पहुंचे रास्ते से फिर डेथ होता है वहीं से ले जाते हो फिर समाधि बना देते हैं।
अच्छा। अच्छा, वोट आप लोग देते हैं?
ये काम है। देते हैं जी।
तो वोट का कोई फ़ायदा मिलता है फिर?
कुछ नहीं मिला अब तक सिर्फ कहते उस वक्त मानते हैं सब कुछ मगर देते नहीं है बस यही है।
हाँ। हम्म। अच्छा अच्छा। तो आपको बता दें कि एक ये बंजला गांव है, इसके साथ में एक शंखोजा गांव है। दो ऐसे गांव हैं जहां पर लोगों ने अगर सिटी में आना है तो बिल्कुल दिन तोड़ कर आना है। अगर बर्फ़ हो तो फिर तो जैसे उन्होंने बोला चाचा जी ने पालकी में उठा के जो है पेशेंट को ले जाना तो पहुंचा तो पहुंचा, नहीं पहुंचा तो रास्ते में ही मर गया। तो ये हालात हैं इस गांव के। और एक बार फिर से हम आप लोगों से अपील करते हैं कि बंजला गांव के रहने वाले ये भाई साहब, इनका नाम जो अकाउंट नंबर वो सब मैं स्क्रीन पर डाल रहा हूँ। और आप लोगों से मोअद्दबाना गुजारिश करता हूँ, मोअद्दबाना अपील करता हूँ, जिस तरह से आप लोग हमेशा जो है दिल खोल कर किसी की मदद करते हैं, क्योंकि अगर आप किसी की मदद करेंगे ऊपर वाला आपको जो है उसका अजर देगा, उसको आपकी भी मदद करेगा। तो आपके स्क्रीन पर नंबर दिए हैं, आप राब्ता कर सकते हैं, नंबर इनका दिया फ़ोन नंबर।
और जो है जितना भी आपसे हो सके, क्योंकि अगर प्रशासन और सरकार का इंतज़ार करें तो हमें पता है कि प्रशासन की तरफ से क्या मिलना है और सरकार की तरफ से क्या मिलना है। उसमें से इनको जो है चार चार सीमेंट की गुत्थियाँ आ सकती हैं, उससे ज़्यादा जो है हमें भी अब बहुत सारी बहुत सारा टाइम हो रिपोर्टिंग करते हुए हमने देखा है कि प्रशासन के भी कुछ हम उन पर भी इल्ज़ाम नहीं डाल सकते, उनके भी हाथ बंधे हुए होते हैं, चाहे वो डीसी साहब हैं, तहसीलदार साहब हैं या जो भी अधिकारी हैं, उनके हाथ बंधे हुए होते हैं। उनका एक क्राइटेरिया होता है कि किस किस आग पे कितना देना है, लेकिन जो पाँच छः लाख का ये बोल रहे हैं, मुझे लगता है दस पंद्रह लाख का नुकसान तो हुआ ही हुआ है। तो आप लोग अगर इमदाद करेंगे, ये गरीब फिर से जो अपना मकान बना सकता है, अपने मकान में फिर से रह सकता है। तो ये थी नाज़रीन आपके सामने हमने एक वीडियो डाला है, ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रहे हैं। एक कैमरामैन से गुजारिश करूंगा, देखिए हालत क्या है इस इस यहाँ पे उन्होंने देसी प्याज निकाले थे वो भी बर्बाद हो गए, मक्कियाँ निकाली थी, जो इनका ट्रेडिशनल क्रॉप क्रॉप है वो क्रॉप है वो भी बर्बाद हो गया। यहाँ से जो जितनी भी प्रॉपर्टी थी, जो भी थोड़ा बहुत जमा किया था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है और यहाँ कुछ भी नहीं बचा है। अब जो है इनके पास अगर बचा है वो अब हिम्मत बची और कुछ नहीं बचा है। और आप लोगों के सामने एक अपील है, क्योंकि कैमरे पर तभी इंसान आता है जब बड़ा मजबूर हो जाता है। और आप लोगों के सामने अब जो है हम एक सवाल डाल रहे हैं कि आप जो इनकी बहुत जो है दिल खोलकर मदद कीजिए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त और ज़्यादा न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए Nasir k Shah Official। शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़।